Hello and welcome guys, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। और JavaScript की सीरीज़ में हम आज मज़ीद दो टॉपिक्स देखने वाले हैं जो कि है local and session storages. So local and session storages होते क्या हैं, यूज़ किस लिए होते हैं और दो बहुत ही ज़्यादा important use cases local and session storages के हम थोड़ी देर में देखने वाले हैं। सो मेक श्योर कि आपने चैनल को सब्सक्राइब किया और हम बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ। So local and session storages basically small amount of data को स्टोर करने के लिए यूज़ होते हैं। कुछ ब्राउजर्स में ये पाँच एम बी तक डेटा को स्टोर कर सकते हैं, यानी लोकल स्टोरेज और session storage अलहदा अलहदा, और कुछ ब्राउजर्स में ये टेन एम बी तक डेटा को भी स्टोर कर सकते हैं, जिसके अंदर आप यूज़र के कुछ इंपॉर्टेंट क्रेडेंशियल्स, कुछ पेज से रिलेटेड डेटा या कुछ इस तरह की चीज़ें आप स्टोर कर सकते हैं। अब जाहिर सी बात है हर छोटी छोटी चीज़ तो आप डेटाबेस के अंदर स्टोर नहीं कर सकते, सो that's why ये लोकल एंड session storages आपको हेल्प आउट करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट डेटा को स्टोर करने के लिए। सो, हम बढ़ते हैं लोकल स्टोरेज की तरफ। फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसको डिस्कस करेंगे। लोकल स्टोरेज को आप एक्सेस कैसे कर सकते हैं। विंडो ऑब्जेक्ट में ये आपके पास अवेलेबल होता है। सो that's why यहाँ पर मैं सिंपल सी एल जी लिखता हूँ, यानी कंसोल लॉग, और आप सिंपली लिख सकते हैं विंडो डॉट लोकल स्टोरेज। इस तरीके से भी आप इसको एक्सेस कर सकते हैं। अब चूंकि ये विंडो के ऑब्जेक्ट के ऊपर है, that's why यहाँ पर विंडो डॉट लिखना ज़रूरी नहीं होता, आप डायरेक्टली भी इसको एक्सेस कर सकते हैं। सो, मैं यहाँ पर इस केस में सिंपल रिफ्रेश करता हूँ और ब्राउज़र के ऊपर आकर यहाँ नीचे अगर आप देखें सो आपको स्टोरेज के नाम से एक ऑब्जेक्ट मिल रहा है। इसको मैं एक्सपेंड करता हूँ। अब लेंथ चूंकि इसका ज़ीरो है, क्योंकि यहाँ पर अगर देखें स्पेसिफिक डोमेन के लिए मेरे पास यहाँ पर कोई भी लोकल स्टोरेज की वैल्यू मौजूद नहीं है, that's why इसका लेंथ ज़ीरो है। और प्रोटोटाइप को अगर आप ओपन करें तो आपको यहाँ पर काफ़ी मेथड्स मिल जाते हैं, क्लियर, गेट आइटम, की लेंथ वगैरह, ये सारे के सारे मेथड्स इसके अंदर मौजूद हैं। सो स्टिल कुछ ब्राउज़र्स ऐसे हैं जो कि लोकल स्टोरेज को सपोर्ट नहीं करते, आ, कुछ वर्जन्स हैं ओल्ड वर्जन्स, उनके लिए हमने क्या करना होता है, फर्स्ट ऑफ ऑल आपने चेक करना होता है कि वेदर किसी ब्राउज़र के अंदर लोकल स्टोरेज मौजूद है भी या नहीं। सो उसके लिए सिंपल आप यहाँ पर लिख सकते हैं localstorage in window. So window के ऑब्जेक्ट के अंदर अगर लोकल स्टोरेज मौजूद है, it's mean के ब्राउज़र उसको सपोर्ट करेगा। सो उस केस में आपने लिखना है सी एल जी और यहाँ पर मैं सिंपल लिख देता हूँ ट्रू, which means that कि अगर सपोज हमारे पास लोकल स्टोरेज मौजूद है तो उस केस में ट्रू रिटर्न होगा, ठीक है। सो कंसोल के अंदर अगर आ, आकर मैं देख लूँ यहाँ पर ट्रू आपको प्रिंट हुआ मिलेगा। सो ये है बेसिकली चेक करना कि लोकल स्टोरेज के अंदर के आपके जो ब्राउज़र है उसके अंदर लोकल स्टोरेज मौजूद है या नहीं मौजूद। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम एक आइटम को सेव करते हैं और हम डोमेन से रिलेटेड इसके प्रॉब्लम्स को देखते हैं कि डोमेन में ये कैसे बिहेव करते हैं। सो, यहाँ पर मैं लिखता हूँ simple localstorage dot set item का इसका मेथड होता है जिससे आप आइटम को सेट कर सकते हैं और बेसिकली ये दो आर्गूमेंट्स को एक्सेप्ट करता है।
फर्स्ट ऑफ ऑल आपकी वो की होती है जिससे आप फर्दर फ्यूचर में अपने उस स्पेसिफिक local storage के आइटम को ईजिली एक्सेस करेंगे, ठीक है। एंड सेकंड हमारे पास वो वैल्यू होती है जो कि हमने स्टोर करनी होती है। सो की सपोज यहाँ पर मैं लिख देता हूँ टेस्ट और फॉर टाइम बीइंग मैं यहाँ पर लिख देता हूँ न्यू डेट, ठीक है। सो जस्ट मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिखानी है, दैट्स वाई मैंने यहाँ पर डेट को पास किया है। टेस्ट इसका नाम है और डेट इसके अंदर मैंने स्टोर कर दिया है। अब यहाँ पर अगर आप देखें तो मेरे पास टेस्ट के नाम से इस डोमेन के लिए ये वैल्यू मेरे पास आ गई है और इसके ऊपर अगर आप देखें टाइम को अगर आप गौर से देखें सो 22, 58, 28 टाइम दिखाने का आपको एक पर्पज़ है कि यहाँ पर सपोज इस टेप को मैं डुप्लीकेट करता हूँ, ठीक है। इसको मैंने डुप्लीकेट किया, यहाँ पर कंट्रोल शिफ्ट आई में करता हूँ या आप राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट भी कर सकते हैं, ठीक है। सो यहाँ पर आकर एप्लीकेशन के टैब में मैं गया, अगेन अगर आप यहाँ देखें ये वही सेम टाइम है 22, 58 एंड 52 जो कि हमारे पास यहाँ इस टैब में था। बट अगर मैं इस डोमेन को कॉपी करता हूँ और इसमें इसको मैं री ओपन करता हूँ, यहाँ पर मैंने इसको अगेन री ओपन किया। अब इस केस में अगर मैं कंट्रोल शिफ्ट आई करता हूँ और एप्लीकेशन के टैब पे आता हूँ, यहाँ पर आपको मिलेगा 22, 59 एंड 13, which means that कि ये local storage यहाँ पर आइटम दोबारा से इसने बनाया है। यानी हर टैब के लिए आपका एक अलग स्पेस बनता है जहां पर आपके local storage की वैल्यूज स्टोर रहती हैं, लेकिन एक डोमेन की वैल्यूज दूसरे डोमेन में आप एक्सेस नहीं कर सकते। सपोज 127.0.0.1 है, इसके अंदर जो डेटा मेरे पास स्टोर होगा local storage के अंदर वो 0.0.0.2 के ऊपर मैं एक्सेस नहीं कर सकता। सो ये सिक्योरिटी के इसके चीज़ें हैं सारी की सारी। आपने देख लिया कैसे टैब्स में ये काम करता है local storage. So first of all यहाँ पर आते हैं और मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल यहाँ पर दिखाना चाहूँगा। आपने जैसे कि आइटम को यहाँ पर स्टोर किया, अभी आइटम तब तक रहेगा जब तक आप इस मेमोरी को इरेज नहीं कर लेते या आप इसको मैनुअली डिलीट नहीं कर लेते खुद ही, ठीक है। सो सपोज अगर मुझे ये वाला local storage इसकी वैल्यू चाहिए मुझे, ठीक है। सो मैं यहाँ पर लिखता हूँ C L G local storage dot get item का मेथड अब मैं लिखूंगा और गेट आइटम में आपने वो की पास करनी होती है जो कि आपने लिखी होती है local storage की वैल्यू को बनाते वक्त। सो इस केस में मैं रिफ्रेश करता हूँ, आपको कंसोल के अंदर मेरा वो डेट यहाँ पर आ जाएगा सारे का सारा जो कि यहाँ मैंने पास किया था। थोड़ी देर में हम वैल्यू भी पास करके चेक करेंगे, बट आप इस तरीके से इसको देख सकते हैं, ठीक है। सो अगर कोई स्पेसिफिक आइटम मुझे रिमूव करना है तो local storage dot remove item का मेथड है और इसके अंदर मैं वही की पास करूंगा जो कि मैंने बनाया था थोड़ी देर पहले, ठीक है। सो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, आप सिंपल स्टेप्स की मदद से इसको परफॉर्म कर सकते हैं, कोई इतना मुश्किल इसके अंदर कुछ भी नहीं है। बट let suppose अगर आपको सारे का सारा local storage क्लियर करना है तो उस केस में आप यहाँ पर लिखेंगे क्लियर और इसके अंदर कोई भी आर्गूमेंट आप पास ना करें, ठीक है। सो यहाँ पर क्लियर के मेथड को अगर मैं यहाँ पर सेव करता हूँ, अब अगर मैं आता हूँ यहाँ पर मेरे पास वो वैल्यू जा चुकी है जो कि टेस्ट के नाम से मैंने स्टोर की थी।
सो हम एक छोटा सा एग्जाम्पल देखते हैं किसी भी यूज़र के डेटा को स्टोर करने के लिए। सो, यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो मेरे पास एक सिंपल सा बटन है लॉगिन और ऊपर लिखा हुआ है local storage. अब अगर कोड मैं आपको दिखाऊं index dot H T M L के अंदर तो मेरे पास यहाँ लिखा हुआ है local storage और आईडी है यहाँ मैसेज, पैराग्राफ है सिंपल जिसके अंदर हम मैसेज प्रिंट करवाएंगे, और एक बटन है मेरे पास लॉगिन का और दूसरा बटन है लॉग आउट का, जो कि इनिशियली डिस्प्ले नन है क्योंकि अभी तक हमारे यूज़र ने लॉगिन नहीं किया, ठीक है। सो, अ, यहाँ पर सिंपल मैं आता हूँ और फर्स्ट ऑफ ऑल हम एक यूज़र का ऑब्जेक्ट बना लेते हैं और इसके अंदर मैं लिख देता हूँ नेम। अच्छा, ये डेटा आपका किसी फॉर्म का डेटा भी हो सकता है, ठीक है, ज़रूरी नहीं है कि आपने इस तरह का ऑब्जेक्ट बनाया हो, फॉर्म से आया, आया हुआ डेटा भी हो सकता है। आप उसको कैसे यूटिलाइज करेंगे जस्ट एक एग्जांपल के थ्रू आप समझ सकते हैं, ठीक है। So Smith at the rate Gmail dot com मैं यहाँ लिखता हूँ, ठीक है, और ये हमारे पास ऑब्जेक्ट बन गया। उसके बाद मैं कहता हूँ local storage dot set item. उससे पहले मैं चेक कर लेता हूँ कि local storage के अंदर ये आइटम मेरा पहले से मौजूद तो नहीं है, ठीक है। सो मैं लिखूंगा let credentials equal to data को गेट करते हुए हम उमूमन पार्स करते हैं उसे, क्योंकि हम जेसन के फॉर्मेट में डेटा को स्टोर करते हैं, that's why जब हम उसको गेट करते हैं तो हम उसे पार्स करते हैं, ठीक है। सो यहाँ पर मैं लिखूंगा simple local storage dot get item और उस आइटम की की मैं यूज़र रखने वाला हूँ, ठीक है। सो मैं चेक करूंगा कि अगर मेरे पास ये ऑब्जेक्ट नहीं है पहले से local storage के अंदर, क्योंकि हम again and again overwrite तो नहीं कर सकते, डेटा ओवर राइट करके दे देगा हमें, लेकिन आ, कोई अच्छी अप्रोच नहीं है ये, that's why हम इसको ओवर राइट नहीं करवाएंगे। सो मैं कहता हूँ if credentials, अगर क्रेडेंशियल्स तो मौजूद हैं तो सिंपली कोई ऑपरेशन परफॉर्म नहीं होगा, लेकिन अगर क्रेडेंशियल्स मौजूद नहीं है तो उस केस में क्या होगा, उस केस में मैं कहता हूँ local storage dot set item, कौन सा आइटम, यूज़र के नाम से की बनाओ, और यहाँ पर सिंपल इसको जेसन डॉट स्ट्रिंगिफाई कर दो, यानी स्ट्रिंग फॉर्मेट में कन्वर्ट कर दो जेसन के, और यहाँ पर हम पास कर देंगे अपने यूज़र का ऑब्जेक्ट, that's it, ठीक है। सो क्रेडेंशियल्स के अंदर हम आ, आगे ऑपरेशन परफॉर्म करने वाले हैं, वो मैं आपको बताता हूँ। सी एल जी यहाँ मैं फ़िलहाल लिख देता हूँ, जिसमें लिखा होगा यूज़र डेटा is present, ठीक है, सिंपल मैं इस तरह लिख देता हूँ। उसके बाद मैं रिफ्रेश किया, अब अगर आप देखें यहाँ पर मेरे पास यूज़र का ऑब्जेक्ट बन गया है, नेम स्मिथ ईमेल वही आ रहा है। अब दोबारा अगर मैं रिफ्रेश करूँगा तो अब ये इस वाले स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट नहीं करेगा फर्दर, दोबारा से मतलब इसको बनाएगा नहीं, सिंपल डायरेक्ट इस वाले if condition के अंदर आ जाएगा। सो दोबारा से मैं रिफ्रेश करता हूँ, अब अगर आप देखें यूज़र डेटा is present, ठीक है। अनटिल अनलेस आप कोई चेंजिंग नहीं करते इसके अंदर, आपको ये अगेन इसी तरह से लिखा हुआ मिलेगा। सो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ कि जो मेरा मैसेज की आईडी थी, अगर आपने देखा हो, इनर एच टी एम एल में करता हूँ is equal to, और local storage से मैंने वैल्यूज़ ली हुई है क्रेडेंशियल्स के अंदर, यहाँ पर अगर आपको नजर आ रहा है ऊपर, सो यहाँ पर मैं सिंपली लिखूंगा लॉगिन एज plus credentials dot name, ठीक है। सो यूज़र का जो फर्स्ट वैल्यू है इस ऑब्जेक्ट की वो है नेम, सेकंड है ईमेल। सो नेम को मैंने यहाँ पर एक्सेस कर लिया है, ठीक है। अब अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ सिंपल, अब यहाँ पर अगर आप देखें तो लॉगिन एज स्मिथ लिखा हुआ आ रहा है कि स्मिथ इस टाइम लॉगिन कर चुका है। इस केस में मैं क्या करूँगा, जो मेरा लॉगिन का बटन है login dot style dot display, इसको मैं नन कर दूंगा, और जो मेरा लॉग आउट का बटन है log out dot style dot display is equal to, उसको मैं ब्लॉक कर दूंगा, ठीक है। सो अब अगर मैं रिफ्रेश करके यहाँ वापस अपने पेज पे आता हूँ तो आप देखें लॉग इन स्मिथ और लॉग आउट का बटन मेरा यहाँ पर आ गया है। अब दोनों बटन्स के लिए मैं यहाँ पर फंक्शन लिखने वाला हूँ। सो मैं यहाँ पर लिखता हूँ log out dot add event listener, और यहाँ पर मैं क्लिक का लिसनर लिखूंगा। उसके बाद एनोनिमस फंक्शन मैंने पास किया है। अब जब इस बटन के ऊपर क्लिक होगा उसके बाद होगा क्या कि फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर हमने इसका यहाँ पर चेंजिंग करनी है इन वैल्यूज़ के अंदर। इसका जो इनर एच टी एम एल है हमने उसको एम्प्टी कर देना है, और उसके साथ साथ हम क्या करेंगे, लॉगिन के बटन को हम डिस्प्ले ब्लॉक कर देंगे और लॉग आउट का बटन जो हमारा है वो डिस्प्ले नन हो जाएगा। और यहाँ पर हम क्रेडेंशियल्स भी हमने क्लियर करने हैं, that's why हम लिखेंगे local storage dot remove item. कौन सा आइटम, जो यूज़र की की के साथ हमने आइटम बनाया था, ठीक है। इसी को मैं कॉपी करूंगा यहाँ पर सिंपल, और नीचे आकर यहाँ पर मैं इसको पेस्ट कर दूंगा, और पेस्ट करने के बाद यहाँ सिंपली मैंने क्या करना है, इसको लॉगिन कर देना है, चूँकि मेरा लॉगिन का बटन है। और इस केस में अब हम क्या करेंगे, लॉगिन करने के बाद लॉगिन के बटन को हम डिस्प्ले नन कर देंगे, लॉग आउट के अंदर ब्लॉक कर देंगे, और जो ऊपर हमने ये वाले क्रेडेंशियल्स लिखे थे पी के इनर एच टी एम एल में हम इन्हीं क्रेडेंशियल्स को पास कर देंगे, एंड that's it. मैं सेव करता हूँ। अब यहाँ पर अगर आप आके देखें सो लिखा हुआ है लॉगिन एज स्मिथ और लॉग आउट का बटन है। अब जब मैं क्लिक करता हूँ तो मेरे पास यहाँ से ऑब्जेक्ट भी चला गया और उसके बाद लॉगिन का बटन यहाँ पर आ गया, ठीक है। सो दोबारा से मैं लॉगिन के बटन पे क्लिक करता हूँ, अब लॉगिन एज स्मिथ आ गया और लॉग आउट का बटन। अब जितनी दफ़ा भी मैं इसको कॉपी करूँगा और जितनी दफ़ा भी मैं खोलूँगा तो इस केस में अब आप देखेंगे कि यहाँ पर ये मुझे दिखाएगा लॉगिन एज स्मिथ और यहाँ पर लॉग आउट का बटन दिखाएगा। सो इनमें से किसी भी टैब से अगर सपोज इस वाले से मैं लॉग आउट करता हूँ, मेरा ये जो है वो ऑब्जेक्ट चला गया वहाँ से। अब अगर इस पेज के ऊपर मैं लॉगिन हुआ था लेकिन इसको मैं जैसे ही रिफ्रेश करूँगा इसको भी ऑब्जेक्ट नहीं मिलेगा और दोबारा से लॉगिन का बटन आ जाएगा। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि बेसिकली कैसे यूज़र के क्रेडेंशियल्स को हैंडल किया जाता है और कैसे यूज़र के फॉर्म्स के साथ खेल कर उन चीज़ों को हैंडल किया जाता है और आपका लॉगिन और लॉग आउट का प्रोसेस कैसे काम करता है। सो नेक्स्ट मेरे पास है session storage, और session storage के लिए मैंने एक छोटा सा फॉर्म यहाँ क्रिएट कर दिया है, यूज़र नेम और ईमेल। और सबसे पहले हम session storage को देख लेते हैं कि वो होता क्या है इस असल में।
और कैसे डेटा को स्टोर करता है, ठीक है। सो, यहाँ पर बिल्कुल एग्जैक्ट आपको लोकल स्टोरेज के नीचे ही session storage मिल जाएगा। यहाँ पर इस डोमेन के लिए फर्स्ट टाइम चूँकि मैंने लाइव सर्वर को रन किया हुआ है, that's why यहाँ पर ये लाइव सर्वर की तरफ से ये वाले session की वैल्यू आ रही है, is this first time log from live server, ठीक है, जो कि ट्रू है। और हम देखते हैं अपने session storage को। सो session storage भी बिल्कुल लोकल स्टोरेज से सिमिलर ही है और कुछ ज़्यादा इतना ख़ास डिफरेंस नहीं है। मेथड्स भी आपके वही सेम है, डेटा को स्टोर करने का तरीका भी सेम है, डेटा को एक्सेस करने का तरीका भी सेम है। जो थोड़ा बहुत डिफरेंस है बीच में मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। सो सिर्फ उसी तरह से आपने लिखना है session storage dot set item, ठीक है। और यहाँ पर सपोज मैं ले लेता हूँ टेस्ट, और टेस्ट के अंदर अगेन मैं कर देता हूँ न्यू डेट, ठीक है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बताता चलूँ कि जो session storage होता है ये एक टैब के लिए बनता है, यानी जब तक वो टैब ओपन है, जैसे ही टैब क्लोज होगा वो वैल्यू ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। सो यहाँ पर अगर आप टाइम को देखें 23 16 46 है, और यहाँ पर मैं अगेन इसको डुप्लीकेट कर लेता हूँ, और डुप्लीकेट करने के बाद हम यहाँ पर इंस्पेक्ट करके देख लेते हैं कि यहाँ पर क्या सूरत हाल है, ठीक है। सो 23 16 एंड 59, ठीक है। सो यहाँ पर मैंने डुप्लीकेट किया, लेकिन डुप्लीकेट करने के बाद अभी अगर आप देखें सो उसने एक न्यू कॉपी को क्रिएट किया, ठीक है। सो अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ तो डेफिनेटली उस केस में तो ज़रूर एक न्यू कॉपी क्रिएट होगी, चूँकि हमारे पास लोकल स्टोरेज में यहाँ पर न्यू कॉपी क्रिएट हो रही थी, session storage में तो लाजमी होगी। यहाँ पर अगेन न्यू कॉपी बन रही है, बट यहाँ पर चूँकि मैंने डुप्लीकेट किया था उस केस में भी आपको एक न्यू कॉपी देखने को मिली है as compare to original one, ठीक है। सो ये टैब्स के लिए होती है, एक टैब के ऊपर इसने रहना होता है, जैसे ही आप टैब को क्लोज करते हैं वो वैल्यू ख़त्म हो जाती है, ठीक है। सो इसको मैं क्लोज कर देता हूँ बाकियों को, और बाकी मेथड इसका भी वही सेम है, उसी तरह से आप आइटम को स्टोर कर सकते हैं, उसी तरह आइटम को गेट कर सकते हैं। सो चलें यूज़ केस में डायरेक्टली जंप करते हैं। यूज़ केस में हमको बता देता हूँ कि यूज़ केस का कैसे काम करेगा। सपोज़ यहाँ पर आ, किसी ने नेम लिख दिया आ, कुछ भी लाइक एग्जाम्पल, ठीक है, और यहाँ पर ईमेल लिखने से पहले समहाउ उसे पता नहीं चला, उससे फॉर्म रिफ्रेश हो गया, ठीक है। अब सोचें कि पंद्रह दस पंद्रह वैल्यूज़ का कोई फॉर्म है जिसको आप भर भर के आपके हाथ थक गए और आप आठवें नौवें दसवें में पहुंचते हैं और एकदम से पेज रिफ्रेश हो जाता है ड्यू टू नेटवर्क प्रॉब्लम या कुछ भी हो, तो आपका डेटा जो है वो उड़ जाएगा, <laughs> ठीक है। सो इस चीज़ से हमने बचना है, ठीक है। यहाँ पर अगर मैं देखूँ, सो मैं जैसे ही रिफ्रेश करता हूँ आप देखें कि वो वैल्यू जो एग्जांपल थी वो उड़ गई है वहाँ से। सो इसको ओवरकम करेंगे हम इस session storage की मदद से। आल्दो आप इसको डिफरेंट पर्पसेस के लिए यूज़ कर सकते हैं, लाइक यूज़र एक पेज को पाँच मिनट तक एक्टिव रख सकता है, ठीक है। सो आप ये भी चेक कर सकते हैं। उसके बाद आप उसका session एक्सपायर कर देते हैं, या आ, कुछ ए पी आईज या कुछ चीज़ों में आपने देखा होगा कि आपका एक session टोकन होता है जो कि फॉर सम टाइम स्टोर रहता है और जैसी टैब क्लोज करते हैं आपको एक न्यू session टोकन जो है वो रिक्वायर्ड होता है। सो इस तरह की चीज़ें session storage के अंदर स्टोर की जाती हैं। बट हम अपने एग्जाम्पल को देखते हैं कि एग्जाम्पल कैसे वर्क करेगा। सो, मैं यहाँ से इस टेस्ट वाले को डिलीट कर देता हूँ और यहाँ पर हम आते हैं, मैं फॉर्म आपको दिखा देता हूँ। एक इनपुट है यूज़र नेम, दूसरा इनपुट है ईमेल, और मेरे पास एक बटन है सबमिट का, और ये फॉर्म है, ठीक है। टोटल बस ये दो तीन चीज़ें हैं, हमने जस्ट टेस्टिंग करनी है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं इनको गेट करूंगा और गेट करने का आपको पता है कि आपने कैसे इनको गेट करना है। मैं थोड़ा टाइम सेव करने के लिए डायरेक्टली पेस्ट कर देता हूँ। सो यहाँ पर मेरा एक यूज़र नेम है और ईमेल है, और यहाँ पर मैं अगर चेक करूँ so get element by ID, ये मेरा यूज़र नेम है, ठीक है। सो यूज़र नेम और ईमेल यहाँ पर दोनों को मैंने गेट कर लिया, और उसके बाद मैं फर्स्ट ऑफ ऑल अपने session storage को चेक करूँगा कि उसके अंदर कोई वैल्यू पहले से मौजूद तो नहीं है, ठीक है। सो मैं कहता हूँ let user is equal to again उसी तरह जेसन डॉट पार्स, और पास करने के बाद आपने लिखना है session storage dot get item, किस नाम से आइटम होगा, यूज़र के नाम से, ठीक है। सो यूज़र की वैल्यूज़ को हम स्टोर करें, that's why मैं यूज़र का नेम लिख रहा हूँ। अब हमने यहाँ पर ये काम कर लिया है, हमने देख लिया कि कैसे जो है हमारे पास ये चीज़ें हो रही हैं, ठीक है। जब हमारी विंडो लोड होगी तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम चेक करेंगे अगर ये वैल्यू अवेलेबल है तो हम उस वैल्यू से स्पेसिफिक इनपुट फील्ड्स को पॉपुलेट कर लेंगे, ठीक है। सो यहाँ पर मैं लिखता हूँ window dot on load, on load का फंक्शन मैंने लिख दिया, और यहाँ पर एनोनिमस फंक्शन है सिंपल, और यहाँ पर बेसिकली हम बताएंगे कि ये हमारी वैल्यूज एग्जिस्ट हैं या नहीं। सो मैं कहता हूँ first of all if user, बिल्कुल पिछले में जिस तरह हमने किया था session storage के अंदर, सॉरी local storage के अंदर एग्जैक्टली सेम यहाँ पे भी हम चेक करेंगे। यहाँ पर एक काम हम एडिशनल और करेंगे, चूँकि ये वैल्यू जब हमारे पास अनडिफाइंड रिटर्न होती है, इनिशियली जब एम्प्टी होती है, तब हमारे पास प्रॉब्लम क्रिएट करती है ये वैल्यू। That's why हम चेक करेंगे यूज़र डॉट नेम, अगर यूज़र डॉट नेम जो हमारा है अगर वो not equal to undefined हो, यानी अगर उस वैल्यू अवेलेबल हो, तो उस केस में क्या होगा, हमारे पास यूज़र नेम डॉट वैल्यू, यानी ये जो इनपुट मैंने लिया हुआ है इसकी वैल्यू को पॉपुलेट करेगा किससे, ये यूज़र जो कि session storage से डेटा ला रहा है, ठीक है। सो इसको इक्वल कर देंगे हम, और इक्वल करने के बाद हम लिख देंगे यूज़र डॉट नेम, एल्स हम क्या करेंगे user name dot value is equal to इसको एम्प्टी स्ट्रिंग पास कर देंगे, ठीक है। इसी को मैं अगेन कॉपी कर लेता हूँ नीचे भी, और यहाँ पर हम कह देते हैं ईमेल, चूंकि ये हमारे ईमेल है, सो यूज़र नेम डॉट यहाँ पर ईमेल आएगा, अगेन ईमेल आ गया, और यहाँ पर भी ईमेल आएगा और इसके स्टार्ट में यूज़र डॉट ईमेल आएगा, ठीक है। सो इस तरीके से आपने चेक करना है कि सपोज अगर वो वैल्यू अनडिफाइंड नहीं है तो वो वैल्यू पॉपुलेट कर दें, एल्स क्या करें उस केस में यूज़र नेम की वैल्यू को एम्प्टी के साथ रिप्लेस कर दें, एंड that's it, ठीक है। ये हम रीलोड करने पे चेक करें कि जब पेज रीलोड हो जाए हमारे पास। अब आता है असल काम कि सपोज आपसे पेज आपने एक वैल्यू लिखी और उसके बाद पेज आपसे रिफ्रेश हो गया, ठीक है। सो उस केस में आपने कैसे हैंडल करना है, आपके पास एक मेथड होता है यहाँ पर विंडो में, ठीक है, on before unload, dot on before unload, ठीक है, ये मेथड होता है। इसको मैं एनोनिमस फंक्शन जो है वो असाइन करता हूँ और सिंपली यहाँ पर आपने क्या करना है, फर्स्ट ऑफ ऑल आप अपने अपने इनपुट्स की वैल्यूज़ को चेक करना है कि सपोज अगर इनपुट्स के अंदर कुछ है तभी उसको स्टोर करें, ठीक है। सो मैं चेक करता हूँ if user name dot value dot length, अगर इस वैल्यू की लेंथ है कुछ ना कुछ, और email dot value dot length, ठीक है, अगर इन वैल्यूज़ का कुछ ना कुछ लेंथ है सो मैं तब यूज़र डेटा को क्रिएट करूंगा। So let user data is equal to, ये हम ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे और उस ऑब्जेक्ट के अंदर फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ मेरे पास नेम जाएगा, ये नेम जो मैंने यहाँ पर एक्सेस किया, ठीक है, user dot name user dot email उस ऑब्जेक्ट का, ठीक है। सो यहाँ पर मैं लिखूंगा user name dot value. So user name से हमारे पास जो वैल्यू आ रही है वो यहाँ पे जाएगी और ईमेल हमारी जो वैल्यू है वो जाएगी यूज़र, सॉरी ये ईमेल डॉट वैल्यू है, ठीक है। सो यहाँ पर ईमेल डॉट वैल्यू जाएगी और सिंपली हम कहेंगे session storage dot set item, item को सेट करना है आपने। आइटम क्या होगा हमारे पास, यूज़र, यहाँ पर जो हम गेट कर रहे हैं यानी ये वही की है, हमने सेम की यूज़ करनी होती है हर जगह। और यहाँ पर हम लिखेंगे जेसन डॉट स्ट्रिंगिफाई, स्ट्रिंगिफाई करके हम ये यूज़र डेटा इसको पास करा देंगे। सो that's it, ये था आपका काम सारे का सारा। और इस केस में मैं यहाँ पर आकर अगेन यहाँ लिखना स्टार्ट करूँगा, कोई नाम मैंने यहाँ लिख दिया जैक स्मिथ। और अब मैंने क्या किया कि सपोज यहाँ मेरे पास कुछ भी नहीं है अगर आप देखें, और मेरे पास यहाँ ईमेल जो है वो मैंने नहीं लिखा और समहाउ मुझसे पेज हो गया रिफ्रेश। सो अब अगर आप देखें तो यहाँ मेरे पास ये क्रिएट हो गया यूज़र का object at the time of refreshment. अब मैंने ईमेल नहीं लिखा था, that's why email empty है, बट नो प्रॉब्लम, हमने यहाँ पर ये लाइनें इस ही एरर को हैंडल करने के लिए लिखी हैं कि सपोज कोई चीज़ अनडिफाइंड है तो वो हमारे पास एरर जनरेट ना करे बल्कि एम्प्टी स्ट्रिंग से रिप्लेस कर दें, ठीक है। सो अगेन एंड अगेन मैं रिफ्रेश करता हूँ। अब अगर आप देखेंगे फॉर फॉर स्मॉल टाइम वो फील्ड जो हमारा है वो एम्प्टी हो जाता है और एकदम से उसके अंदर अगर आप देखें तो वैल्यू पॉपुलेट हो जाती है हमारी पुरानी वैल्यू जो कि स्टोर्ड है, ठीक है। अब इस केस में क्या होगा, लाइक ये तो हमारा काम हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर मैंने ईमेल भी लिख दिया something like smith at the rate Gmail dot com और फिर मुझसे पेज रिफ्रेश हुआ। अब दोनों वैल्यूज़ मेरे पास यहाँ पर आ रही हैं, कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन प्रॉब्लम तब आएगी जब हम फॉर्म को सबमिट करेंगे, ठीक है। फॉर्म को सबमिट करने के बाद जब हम वापस आते हैं तो हमारे पास फील्ड्स के अंदर ये वैल्यूज़ नहीं होनी चाहिए। सो उसके लिए हम कोड करेंगे। यहाँ पर सिंपली मैं लिख देता हूँ form dot add event listener और फॉर्म के अंदर हमारे पास सबमिट का फंक्शन होता है और सबमिट के फंक्शन को हम यहाँ पर एनोनिमस फंक्शन पास करेंगे। यहाँ पर सिंपली हम क्या करेंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल मैं एक मैसेज प्रिंट कर देता हूँ, कंसोल लॉग फॉर्म सबमिटेड। उसके बाद हम क्या करेंगे, हम जो हमारे पास यहाँ पर सपोज अगर ये वैल्यू हमारी यहाँ स्टोर हो गई है तो उसको हम रिमूव करेंगे। सो हम लिखेंगे session storage dot remove item, कौन सा आइटम जो यूज़र की की के साथ हमने क्रिएट किया है। उसके बाद हमने कहना है यूज़र नेम डॉट वैल्यू, उसको हमने एम्प्टी कर देना है, और ईमेल डॉट वैल्यू उसको हमने एम्प्टी कर देना है, एंड दैट्स इट, ठीक है। सो यहाँ पर इस केस में अगर अब आप देखें, सो जब मैं रिफ्रेश करता हूँ आप देखें कि मेरी वैल्यू वापस आ जाती है इनपुट फील्ड्स के अंदर, वो वैल्यू नहीं जाती। लेकिन जैसे ही मैं सबमिट के ऊपर क्लिक करता हूँ, अब देखें तो मेरे पास यहाँ से वैल्यूज़ भी चली गई हैं और मेरे इनपुट फील्ड जो हैं वो भी एम्प्टी हो गए हैं। सो होप कि आपको ये दोनों यूज़ केसेस स्मॉल से हैं बट बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल हैं जब आप सीख रहे होते हैं चीज़ों को। सो आई होप कि आपको अच्छे लगे होंगे। अगर अच्छे लगे हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। And thank you guys for watching. See you soon, bye.